बस्तर प्रवास के दौरान मुख्यमंत्री विष्णुदेव साय ने तीन अनुविभागीय दंडाधिकारी कार्यालय जगदलपुर, लोकापाल, लोहंडीगुड़ा एवं दो थाना भवन लोहंडीगुड़ा और बुरगुम का लोकार्पण किया। उन्होंने महारानी अस्पताल परिसर में प्रधानमंत्री भारतीय जन औषधि केंद्र का शुभारंभ व अन्नपूर्णा रसोई घर का लोकार्पण भी किया। अब मरीजों को सस्ती जेनेरिक दवाइयां मिल सकेगी और उन्हें आर्थिक बोझ से छुटकारा भी मिलेगा। मुख्यमंत्री साय ने महतारी वंदन योजना के तहत महिलाओं के खातों में राशि का हस्तांतरण भी किया।
जेनेरिक दवा, मैं आप लोगों को ये संदेह होता होगा किसी को कि ये सस्ता दवा है तो इसका असर कम होता होगा, ऐसा नहीं है, बराबर असर है। और हम सब लोग दुकान में खड़े थे फीता काटने के बाद, कई दवाई को देख रहे थे, छह छह गुना दाम का फर्क है, छह छह गुना। अगर किसी का मार्केट में जो और दवाई है सवा सौ रुपये का है तो वो चौबीस रुपये में जेनेरिक दवाई के दुकान में मिल रहा है। तो आप लोग बिल्कुल ये मत समझिएगा कि ये दवाई सस्ती है तो इसका असर कम होगा, बिल्कुल बराबर असर है। तो ये हमारे प्रधानमंत्री जी ने किया है, पूरे देश में हजारों जेनेरिक दवाई दुकान खोलकर। तो ये आपके आज बस्तर में इसकी भी व्यवस्था हुई है, उसका भी दुकान का हम लोग लोकार्पण किए हैं। आज जगदलपुर के लिए एक साथ कई सौगात भी यहाँ पर दिए हैं। एक तो यहीं से सत्तर लाख से ज्यादा माता बहनों के खाते में महतारी वंदन योजना का राशि हस्तांतरित किए हैं। उसी तरह से यहाँ पर एसडीएम कार्यालय वो किराए के भवन में चल रहा था, तो एसडीएम कार्यालय जो नया बन के तैयार हुआ है उसका भी लोकार्पण किए हैं। और तीन एसडीएम कार्यालय का किए हैं और दो एसडीएम कार्यालय का किए हैं जगदलपुर के साथ साथ, और दो जगह पोकापाल और लोहंडीगुड़ा, वहां भी एसडीएम कार्यालय नया बन के तैयार है, उसका लोकार्पण किए हैं। और दो थाना भवन का भी लोकार्पण किए हैं। और यहाँ का तहसील कार्यालय उसका भी जीर्णोद्धार हुआ है, उसका भी लोकार्पण किए हैं। और यहाँ जो महारानी अस्पताल में जो अन्नपूर्णा रसोई घर है उसका भी जीर्णोद्धार करीब पौने दो करोड़ रुपया से हुआ है, पौने दो करोड़ रुपया से। और हमको बता रहे थे कलेक्टर की प्रदेश में और कहीं किसी जिला अस्पताल में इस तरह का रसोई घर नहीं है जैसा कि आपके ये जगदलपुर में है। तो अब करीब ढाई सौ लोगों का खाना वहां बिल्कुल साफ सुथरा बनेगा। जो इलाज कराने आएंगे उनके परिजन, वो सबके लिए वहां पर एक बार में ढाई सौ लोगों का खाना बनेगा। तो ये भी एक बड़ी उपलब्धि है। एक जेनेरिक दवाई दुकान का भी लोकार्पण किए हैं।